एक नया रोम जिसका नाम अब देखेंगे रेडमी के 20 प्रो खेले एक नया रोम जिसका नाम है Legion OS So guys हम इधर पर देखते हैं कि इस रोम में क्या-क्या बग्स हैं और क्या आप इस रोम को एधर डेली ड्राइवर यूज कर सकते हो की नहीं तो हम हमेशा की तरह इधर पर अबाउट सेक्शन से चालू करेंगे जैसा कि आप इधर पर देख सकते हो Firmware Information में Legion OS का वर्जिन ओफिशल है इधर पर Security Patch आपको 5th July 2021 का देखने को मिलेगा Android वर्जिन आपको इधर पर 11 देखने को मिलेगा फिर इधर पर Build Number देख सकते हैं फिर इधर पर Kernel जो यूज हुआ है आपको इधर पर मिलेगा Immensity X Kernel इसके बाद हम इधर पर देख लेते हैं Launcher तो Launcher इधर पर Legion OS Launcher के अगर हम इधर पर Home Settings में जाते हैं तो आपको यह Basic Options आपको इधर पर देखने को मिल जाते हैं Like Show Search Bar, Icon Pack एधर से आप Icon Pack चेंज कर सकते हो Hidden and Protected Apps का भी आपको इधर पर Launcher में Integrated देखने को मिल जाएगा फिर इसके बाद आप Anywhere to Double Tap to Sleep Anywhere on Screen का भी Option इधर पर देखने को मिल जाएगा इसी के साथ-साथ हम AOD से Fingerprint देख लेते हैं तो जैसा कि आप इधर पर देख सकते हो AOD से Fingerprint प्रॉपरली वर्क कर रहा है इसके बाद हम देख लेते है इसके बाद हम देख लेते है Face Unlock तो जैसा कि आप इधर पर देख सकते है Face Unlock भी इधर पर available है and इधर पर work भी properly कर रहा है कोई भी issue नहीं है इधर फिर एक बार और हम एक बार test करते है तो जैसा कि आप देख सकते हो कि Face Unlock भी इधर पर properly work कर रहा है Let's have a look one more time तो जैसा कि आप देख सकते हैं Face Unlock भी इधर पर work कर रहा है App Locker भी इसी के साथ साथ हम test कर लेते है जैसा कि मैंने इस एप को लॉक करके रखा हुआ तो fingerprint and use face का option आपको इधर पर मिलता है तो जैसा कि आप देख सकते हैं इधर पर instantly lock भी हो गया App Locker तो इधर पर app Locker भी आपको properly working देखने को मिल जाएगा इसके बाद गाइस इधर पर मैं आपको दिखा देता हूँ Quick Settings तो Quick Settings कुछ आपको इस तरीके इधर पर देखने को मिल जाएगा मैंने इसको Oxygen OS style में इधर पर set करके रखा हुआ है तो आपको आप भी इधर पर अगर चाहो तो कर सकते हो इसको set तो इस तरीके के कुछ Quick Settings पैनल देखने को मिलता है तो आपको इधर पर देखने को मिल जाएगा तो आप इधर से device audio and microphone दोनों ही एक साथ record कर सकते हो Quality Control का कोई भी option देखने को नहीं मिलेगा screen recorder में फिर camera की बात अगर मैं करूं तो camera आपको इधर पर देखने को मिल जाता है Google Camera Go as a default camera application तो आपको इधर पर Google Camera Go Greatness का वर्जिन तो इधर पर आपको यह देखने को मिलेगा बट अगर आप चाहो तो इधर पर ब्यूरियल यह फे दूसरा प्रॉपर Google Camera भी इंस्टॉल कर सकते हो मेरे को ब्यूरियल जादा पसंद है तो मैंने ब्यूरियल इधर पर इंस्टॉल करके रखा हुआ है अगर आप चाहो तो एंच कैमरा भी इधर पर इंस्टॉल कर सकते हो तो अगर आपको नहीं पता हो एंच कैमरा कैसे अपने मोबायल पर तो मैं टॉप राइट पर इधर पर कार्ड लीफ कर दूँगा तो आप उसको देखके गाइड फॉलो कर सकते हो तो इधर पर जैसा कि आप देख सकते हो ग्रेटनेस वर्जिन ग्रेटनेस गो यह आपको गूगल कैमरा का वर्जिन देखने को मिला फिर इधर पर Google Photos Spoofing की अगर बात करें तो Storage Saver Quality में आपको Unlimited Storage देखने को मिल जाएगा बट आपको Original Quality में इधर पर Unlimited Storage देखने को नहीं मिलेगा जैसा कि आपको Pixel Experience, Evo X या फिर Havok OS जैसी Rooms में देखने को मिलता है बट storage saver quality में आपको इदर पर unlimited storage Google photos में मिलेगा इसके बाद guys Google hot word देख लेते हैं तो okay Google जैसा कि आप देख सकते हो यह work कर रहा है बट एक दू बार जैसे अगर आप okay Google call करेंगे तो उसके बाद फिर यह work करना बंद कर देता है किसी reason से तो मैंने actually मैं इसको 3-4 बार test किया बट हर बार ही यह चलना बंद हो जाता है तो इदर पर आपको यह okay Google का issue थोड़ा सा देखने को मिलेगा screen off के साथ भी जैसा कि आप देख सकते हो इदर पर work नहीं कर रहा है तो यह guys okay Google इधर पर properly work करता हुआ इस build में Legion OS के नहीं मिलेगा आपको फिर इधर पर settings panel देख लेते हैं तो settings panel इधर पर आपको कुछ One UI से inspired देखने को मिल जाएगा and I think I personally think कि इधर पर developer ने कुछ जाधा ही try hard किया है कि इसको थोड़ा सा different बनाए तो सारे options actually में jumbled है जैसे कि आप देख सकतो बैटरी को और नीचे साइच सेक्योर्टी को आपको उपर मिल जाएगा तो अगर आप पहली बार इस रोम को इधर पर battery settings panel में आते हैं तो थोड़ा सा इधर पर धूड़ना पढ़ जाते हैं options इसके साथ दिस्प्ले सेटिंग्स देखते हैं तो इधर पर यह आपको एक विजुल ग्लिच देखने को मिल जाएगा कस्टम डिस्प्ले सेटिंग्स उपर एनिमेशन के इसको नीचे होना चाहिए था फिर इसके अंदर रहते हैं तो इधर आपको DC डिमिंग तो करणल पर ही i support नहीं जो इसका डिफॉट करनल उस पर सपोर्ट नहीं है looking नहीं है अपको screen में समझ में आ nuts तो इदर पर high brightness mode actually में working नहीं है and accent color भी जैसा कि आप देख सबते हो मेरा इदर पर टॉर्क वाइश है बड़े दर पिक्सल ब्लू दिखा रहा है तो accent color भी इदर पर पूरे system में apply नहीं होता है जो भी आप accent color चूज करते हो फिर इदर पर आपको वही styles and wallpaper colors फिर इस last में आपको ambient display को option मिल जाएगा तो इदर पर सारे gestures आपको ambient display के काम करते मिल जाएंगे इसके बाद sound settings में अगर जाएंगे तो सबसे नीचे आपको MI sound and enhancer and clear speaker का option आपको देखने को मिल जाता है इसके बाद security option में आपको इदर पर security stats आपकी device के देखने को मिल जाएंगे then फिर इदर पर आपको मिल जाता है screen lock and फिर इदर पर fingerprint face unlock and app locker यह तीनों options आपको इदर पर देखने को मिल जाएंगे which is quite good and फिर आपको encryption details and all को option भी देखने को मिल जाएगा privacy में आप privacy manager आप इदर पर देख सकते हैं तो आप कोई सभी permission इदर पर किसी भी आपके लिए allow or deny कर सकते हो अपने preference के according इसके पाद guys हम देख लेते हैं battery settings तो battery settings जैसे कि आप देख सकते हैं यह page आपको जाना पहचाना भी देखने को मिलेगा बाकी ROMS में भी आपको same battery panel देखने को मिल जाता है तो इदर पर यह आपको कुछ इस तरीके से तर टैप करेंगे तो आपको detailed battery stats देखने को मिल thermal profile भी आपको देखने को मिल जाएगा बर इदर पर touch sampling increase करने का gaming profile पर option नहीं है battery saver, adaptive battery, smart charging यह तीनों option इदर पर available है देन फिर इदर पर आपको battery का information देखने को मिल जाता है like cycle and capacity का information पर battery backup की अगर बात करूं तो आपको 9-9.5 घंटे का battery backup बहुत आराम से इस ROM में immensity x kernel के साथ देखने को मिल जाएगा normal usage में बाकी आपके usage पर भी actually depend करते है आप किस तरीके से ROM को use करते हो तो उस तरीके से आपका इदर पर battery backup देखने को मिलेगा फिर system settings के अंदर आपको front camera settings मिल जाएगा camera LED front camera sound effects, motor calibration ये सारे options आपको मिल जाएगे अधर फिर gestures के अंदर quickly open camera system navigation, gesture navigation के अंदर जाते है तो आपको gesture navigation पूरा कस्टमाइज करने के लिए option मिल जाएगा gesture bar length and radius आप चेंज कर सकते हो, haptic feedback, advanced gesture option का भी इधर पर option आपको इधर पर मिल जाते है फिर इधर पर two button navigation available नहीं है सिर्फ three button navigation आपको दूसरा option मिलेगा फिर इधर पर power menu का option मिल जाएगा फिर adaptive playback फिर इसके बाद legion OS updater तो ये I think arrow community या फिर arrow roam का इधर पर commit पूरा copy करके इधर आपको दे दिया गया है तो इधर पर आपको just like air OS theme updater आपको इधर पर देखना को मिल जाएगा Legion OS पे भी फिर इसके बाद पीछे चलें तो इधर पर ये था आपका settings panel and network and internet settings में गर जाते हैं तो इधर पर Wi-Fi calling, operator video calling ये दौना options आपको मिल जाते हैं बट एक चीज है इधर जब से मैंने इस रोम को flash किया है इधर पर LTE Plus का मेरे को option देखने को नहीं मिला तो LTE Plus मेरा signal आही नहीं रहा है actually मैं इस रोम पर तो I think इधर पर LTE Plus इधर पर broken है या फिर इधर पर work नहीं कर रहा है इस रोम पर क्योंकि Pixel Experience, Evo X और Siberia रोम पर जब मैं था तो मेरा Evo X इधर पर LTE Plus इधर पर work करता था इधर पर कस्टमाइजेशन के अगर बात करते हैं तो आपको ये काफी सारा इधर पर कस्टमाइजेशन ऑफर कर रही है इधर पर रोम तो स्टेटस बार आपको क्विक सेटिंग्स पर सबसे पहले हम जाते हैं तो आपको क्विक सॉरी data usage in qs header का option मिल जाएगा तो monthly and daily basis का त इधर से आप लगा सकते हो header image and फिर इधर पर qs expanded qs brightness slider and all ये सारे option ने auto brightness icon फिर इधर से आप rows and column कस्टमाइज कर सकते हो कुछ इस तरीके से जैसे कि इधर पर मैंने 2x4 पर करके रखा है मेरा ideal layout आप बोल सकते हो तो इधर पर आप भी अगर करना चाहो तो कर सकते हो status bar में status bar item आप इधर से on off कर सकते हो colored status bar icon इसके लिए actually में system UI restart करना पड़ेगा एक बार मैं आपको देखा देता हूँ D&D से हटा के तो जैसा कि आप इधर पर देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से colored system icon sorry notification icon आपको इधर पर देखने को मिल जाएंगे तो मेरे को personally थोड़े से ज़्याद ठीक लगते हैं बड़ उत्ते पसंद नहीं आता फिर clock option तो इधर से आप status bar का clock हर तरीके से customize कर सकते हो traffic indicators इस भी आपको देखने को मिल जाएंगे status bar पर finger slide करके brightness control को भी option मिल जाएगा फिर loyalty and बाकी icon change करने को option है फिर इधर पर आप themes के अंदर जाते हो तो आपको इधर बेस gradient color पिक कर सकते हो gradient color भी पिक करने का option है तो काफी अच्छा यह option मेरे को लगा actually मैं तो जैसा कि अब देख सकते हो मेरा turquoise color के साथ अधर पे blue mix है blue का gradient actually मैं मैं रखा है अधर अधर पर turquoise color के साथ तो यह आप भी अगर आप करना चाहो तो यह को काफी अच्छा option लगा switch appearance आ यह actually man g visual mode है जो कि आपको इतर पर रोम के साथ integrated मिल जाएगा then इतर पर quick setting opacity आप चेंज कर सकते हो brightness slider style तो इतर पर brightness slider style आपको काफी सारे देखने को मिल जाएंगे तो आप अपने preference के according change कर सकते हो then qs header style तो इतर पर accent color based अगर accent color कर देते हैं तो जैसा कि यह आप देख सकते हो इतर पर accent color पूरी तरह के से apply नहीं होता है यह default pixel blue color ही किसी वज़े से show करता रहता है and इस system पर भी जज़ा कि मैंने आपको बताया पूरी हर जगह आपको accent color applied नहीं मिलेगा जो आपने choose किया है qs panel style भी आप change कर सकते है qs header style भी आप इतर से देखी चुके हम change कर सकते है so guys यह यह पूरा अपना qs tint style भी आपको मिल जाएगा android 11 and os 11 की style में lock screen के अंदर जाते है transparent notification को option मिल जाता है फिर इदर पर hide shortcut button lock screen UI आप इदर पर customize कर सकते हो like इदर पर clock का font clock का size position change कर सकते हो आप इदर से अपने हसाब से lock screen weather को option मिल जाता है background भी blur कर सकते हो आप lock screen का then इदर पर fingerprint authentication vibration fingerprint error vibration fingerprint fingerprint icon के अंदर जाए तो इदर पर आपको just like any other room सारे options आपको इदर पर fingerprint icons के लिए देखने को मिल जाएंगे तर फिंगर्प्रिंट animation effect की बात करें तो सिर्फ 9 आपको इदर पर 9 fingerprint animations इदर पर देखने को मिलेंगे screen of fingerprint को पी option मिल जाता है notification के अंदर इधर को option मिल जाएगा तो कि screen of power button torch को option आपको मिल जाएगा screenshot types आपको इदर पर मिल जाएगा swipe to screenshot को option आपको मिल जाएगा partial screenshot या फुल screenshot आप अपने recording चूज कर सकते हो gesture के अंदर अगर जाते हैं sorry ये देख चुके हैं navigation bar के अंदर navigation bar ये already हम system settings में देख चुके थे actually में फिर इदर पर buttons के अंदर जाते हैं तो show app volume का आपको option मिल जाएगा फिर इदर पर volume panel style आपको मिल जाता है तो default कुछ है आपको में एक बार दिखा देता हूँ default जो volume panel कुछ इस तरीक है का आपको AOS PA style में आपको default volume panel इदर पर पर देखने को मिलेगा और बाकी options पर आप try कर सकते हो अगर आप interested हो तो फिर बाकी options इदर पर नॉर्मल है then power menu तो इदर से आप advanced reboots इदर से आप enable कर सकते हो then इसके बाद animations आप इदर से change कर सकते है animations का option है then फिर इदर पर miscellaneous में आपको double tap to charge and allow signature spoofing so guys इदर पर actually में gaming mode देखने को नहीं मिला कहीं भी settings में तो actually में इस build पर legion OS के gaming mode available भी नहीं है and फिर इदर पर आपका ये पूरा legion OS का settings हो गया and इदर पर आपको मैं already system settings का overview दे चुका हूं so guys ये था हमारा पूरा system settings and customization center for legion OS now guys अब हम देख लेते हैं इदर पर RAM management तो इदर पर मैं कुछ apps open करूंगा सबसे पहले clear all कर देता हूं मैं memory को and Zomato से start करते हैं and कुछ apps इदर पर open करते हैं सारे normal and heavy apps इदर पर open करके एक बार देखते हैं तो मैं as usual इदर पर इस पार्ट को थोड़ा सा app opening के पार्ट को मैं first time app open कर रहा हूं थोड़ा सा fast forward कर दूंगा जिससे कि थोड़ा सा वीडियो का length कम हो सके but इदर पर जब हम reopen करेंगे apps को तो वह normal speed पर open करेंगे तो अब देख सकते हो मैं काफी सारे इदर पर open कर रहा हूं spark post इदर पर मैंने open कर रहा है जो कि heavy app है sony live को भी हमने इदर पर open कर दिया है Snapseed open कर लेते हैं इसके बाद इदर पर Simple Pay इदर पर open कर लेते हैं Then इदर पर Play Store काफी जल्दी इदर पर open हो गया Facebook and Instagram को भी इदर पर open कर लेते हैं इसके बाद मैं कर देता हूँ Gmail को open अब हमें इदर पर कुछ यह सारे मैंने Apps open किये थे and देखते हैं Zomato इदर पर memory पर था and YouTube Studio इदर पर memory पर था Music इदर पर memory है and इदर पर हमारा YouTube भी memory पर WhatsApp विसली memory पर हमेशा ही रहता है Wallpaper एप यह दोनों ही इदर पर memory पर है and फिर इदर पर VLC भी देख सकते हैं जैसे कि आप इदर पर memory पर and Telegram पर इदर पर memory पर है तो जैसे कि आप इदर पर देख सकते हो जो हमने शुरू शुरू में अप उपन किये थे वो भी इदर पर memory पर है and even Spark Post इदर पर memory पर मिल जाएगा तो Sony Live का app actually में crash होता ही है तो यह रोम का actually में fault नहीं है बट इदर पर यह memory पर था and इदर पर Snapseed भी इदर पर memory पर मिल जाएगा आपको Simple Pay भी memory पर मिलेगा इसके बाद हमने open किया था Play Store तो Play Store actually में किसी वज़ासे इदर पर reload हुआ है बट इदर पर Facebook memory पर है and Instagram देखते है तो Instagram भी इदर पर memory पर है so I don't know for some unknown reasons इदर पर Facebook sorry Play Store इदर पर reload हुआ but बाकी सारे अपस इदर पर memory पर थे जैसे कि आप देख सकते हूँ इतने सारे इदर पर हमने इदर पर apps open किये थे and so clear all कर देते है अब मैं आपको इदर पर दिखा देता हूँ Geekbench 5 का score तो मेरा app ये रहा and इदर पर मैंने already actually मैं test करके रखा हुगा है तो मैं history में आपको इदर पर दिखा हूँगा तो जैसे कि आप इदर पर देख सकते हो 738 single core पर and multi core पर 2573 का score आपको देखने को मिलेगा ये मैंने थर्मल प्रोफाइल सेट करने के बाद इदर पर Geekbench score लिया है and फिर इदर पर मैं आपको दिखा देता हूँ safety net status तो मैं rooted नहीं हूँ actually मैं तो इदर पर मैं live test इदर पर run कर देता हूँ तो जैसे कि आप देख सकते हो past देदर पर safety net status ये गवार native root checker भी इदर पर check कर लेते हैं तो जैसे कि आप इदर पर देख सकते हो SC Linux status ये app permissive दिखाता है बट आपको Legion OS के about section में ये आपको देखने को मिल जाएगा enforcing but I don't know what to believe तो इदर पर but मैं rooted नहीं हूँ जैसे कि आप देख सकते हो but इदर पर ये चीज़ दिखा रहा है so guys अगर मैं अपने personal opinion में आपको दूँ तो इदर पर मैं आपको बिल्कुर recommend नहीं करूंगा इस build को अभी flash करने के लिए I think आपको एक दो build का और wait करना चाहिए क्योंकि अभी ये first build है in OSS vendor पहले ये MIUI vendor based room था तो आप एक दो build I think इदर पर wait करो उसके बाद इसको flash करना तो हो सकता है आपको इस build से ज़ादा stable build देखने को मिल जाए in future but इस build पर काफी ज़ादा इदर उदर दिक्कते हैं चोटी चोटी सी दिक्कते हैं बट वह डेली लाइफ अगर आपको रोज आने लगेंगी तो वही दिक्कते फिर इदर पर बड़ी लगने लग जाती है तो एक दो build रुक कि आपकर इसको test करना चाहो या फिर अपने as a daily driver इसको install करना चाहो तो I think कर सकते हो बट वह एक दो build आने के बाद ही पता चलेगा कि क्या क्या इंप्रूव हुआ है और क्या क्या तब भी इदर पर problem exist करती है कि नहीं बाट इदर पर काफी लोग बोलते Siberia OS से compare करना तो भाई Siberia OS से तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है यह रोम तो एंग इस रोम में कुछ यूनीक भी नहीं है जस्लाइक अनी अदर रोम एधर पर कमेट उठा के अधर पर कॉपी एंड पेस्ट करके आपको नहीं रोम बना के दे दिया गया है बाकी सारे अच्छली में जो भी अच्छे अच्छे रोम के बाकी फीचर्स थे वो सारे उठाएं और कॉपी कर दियें तो I don't find anything unique about this रोम बट सबका एक personal opinion होता है So guys इस वीडियो के लिए से फितना ही है और मिलते हैं एक्स्ट वीडियो पर तब तक लिए गुडबाई एंड टेक क्यर